जूचना अच्छा टेफेंस आश्परेंस से एक महतपून सूचना, एंडी एवन 2024 में, टोटल नमबर अफ सीट्स जो नैशनल डिफेंस अकाडमी में फीमेल्स के लिए थी, वो 37 थी, जिसमें से भारती ये 9 सेना के लिए 12 सीटे थी, ओवराल भारती ये 9 सेना के लिए 42 सीट्स थी, जिसमें से 30 सीटे लड़कों के लिए थी, और 12 सीटे फीमेल्स के लिए थी, अभी हाली में UPSC ने आज 6 घंटे पहले एक नोटिस जारी किया है, जहां पर उन्होंने बोला कि अब भारती ये 9 सेना में जो नीवी के लिए, जो लड़कियों के लिए सीटे थी, जो 12 थी उसको रिड्यूस करके 6 कर दी हैं, और लड़कों के लिए 6 सीटे बढ़ा दी हैं, अपने आप में वो कहते हैं न कभी खुशी कभी गम, तो ये दोनों खुशी और गम दोनों की बात है, इसलिए क्योंकि 6 सीटे लड़कों के ये थोड़ा दुख की बात है, अभी कुछ दिन पहले नाशनल डिफेंस अकाडमी ने नीज में एक आर्टिकल निकाला था जहापे उन्होंने कहा था कि अब नाशनल डिफेंस अकाडमी में कंस्ट्रक्शन्स हो रहे हैं और बटैलियन्स बन रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आने वाले 4-5 सालों में एंडिये की सीटें बढ़ेंगी, मुझे उमीद थी कि दीरे दीरे सीटें बढ़ेंगी बट अभी नंबर आफ सीट्स में कोई चेंज नहीं किया गया, नंबर आफ सीट्स नाशनल डिफेंस अकाडमी के लिए वो ही है, होता यू है कि एंडिये के लिए सीटें होती है, उसमें से आर्मी, एरफोर्स, नेवी, नेवल अकैडमी के लिए बाटी जाती है, अब एरफोर्स में दो पाइलेट के लिए, दो ग्राउंड ड्यूटी टेकनिकल के लिए, दो ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेकनिकल के लिए, आर्मी में और नेवी म 12 को अब reduce करके Air Force के बराबर 6 सीटे कर दी है Aspirants एक-एक rank से बहुत फरक पड़ जाता है merit में इसलिए अपने आप में ये दोनों खुशी और गम की बात है खुशी लड़कों के लिए क्योंकि 6 सीटे लड़कों के लिए बढ़ गई है और गम लड़कियों के लिए अब आपको और मैनत करनी पड़ेगी 6 सीटे कम हो गई है इसी के साथ अब भारतियन जो National Defense Academy है भारत की Tri-Services Academy उसमें girls के लिए 31 seats हो गई है बने रहिएगा त्रिशूल Defense Academy के साथ latest defense updates के लिए इस चैनल को subscribe करें Thank you जोइन करें और start करें अपनी online classes